आपने न्यूज़ में या फिर टीवी में कभी सुना होगा कि ED Officer ने करोड़ों रुपए के काला धन या फिर मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में किसी व्यक्ति के घर में छापामारी किया है। ऐसे में जब आप ऐसे video या न्यूज़ देखते हैं तो आपके मन में ये सवाल जरूर आता है कि आखिर ED Officer बनते कैसे हैं, ED Officer बनने के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, कौन सा exam होता है, ED Officer बन जाने के बाद सैलरी कितनी मिलती है, ये सारी चीज़ जानेंगे इस video में। तो चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ED Officer Kya Hota Hai और इनका काम क्या होता है। तो ईडी का फुल फॉर्म होता है enforcement director. इसको हिंदी में हम प्रवर्तन निदेशालय कहते हैं और इनका काम आय से संबंधित संपत्तियों की निगरानी एवं जांच करने का होता है। ईडी को फाइनेंस मिनिस्ट्री यानी वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग द्वारा प्रसारित किया जाता है। ईडी का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और पूरे देश में इसके क्षेत्रीय कार्यालय स्थित होते हैं। साधारण शब्दों में कहें तो इलीगल तरीके से कमाई गई संपत्ति को लीगल बनाकर दिखाया जाना, ऐसे ही मामलों में ईडी लोगों का पता लगाती है और उसके ऊपर छापामारी करती है, यानी आय से अधिक संपत्ति की जाँच और पूछताछ करती है और विदेश से जुड़े संपत्ति के मामलों को भी जांच करती है। तो चलिए अब बात करते हैं ED Officer बनने के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए। तो इसके लिए आप ट्वेल्थ पास होनी चाहिए और साथ में आप ग्रेजुएशन भी पास होने चाहिए, चाहे किसी भी स्ट्रीम से हो। साथ में हम बात कर लेते हैं इसके लिए एज लिमिट क्या है, तो अठारह से तीस साल उम्र होनी चाहिए। तो चलिए अब बात करते हैं ED Officer बनने के लिए आपको कौन सी exam देनी होती है। तो इसके लिए आपको SSC CGL का exam क्लियर करना होता है। इस exam को क्लियर करने के बाद आप एईओ बनते हैं, मतलब असिस्टेंट इन्फॉर्मेंट ऑफिसर बनते हैं। इस पद पर आपको पाँच साल कार्य करने के बाद ED Officer बना दिया जाता है, या फिर आप यूपीएससी के जरिए भी ED Officer बन सकते हैं। यूपीएससी के जरिए ED Officer बनने के लिए आपको UPSC cse का exam क्लियर करना होता है। तो चलिए अब बात करते हैं एक ED Officer को सैलरी कितनी मिलती है। तो अगर आप एक ED Officer बन जाते हैं तो आपको मंथली लगभग पैंतालीस से साठ हज़ार रुपये दिए जाएंगे। इसके अलावा आपको गवर्नमेंट के तरफ से बहुत सारे भत्ते भी दिए जाते हैं। तो दोस्तों आपको ये video कैसी लगी comment करके जरूर बताइएगा, और अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है तो हमसे comment करके पूछ सकते हैं। जय हिंद।